अशोक गेलोर जी, सचिन पाइलट जी, संजे कुमार जी, रमेश मीना जी, भरोसिलाल जाटव जी, गिरराज सिंग मलिंगा जी, रोहित बोरा जी, खिलाडी राल बोरा जी, पियार मीना जी, जी, मोहन प्रकाश जी, ओम प्रकाश जी, साकेट जी, स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सबनेता, कॉंग्रेस के प्यारे कार्यकरता, भाईयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, इतनी गर्मी में आप आए, दूर-द सूरे सबस्क्राइबिंस्टाइबिन और खास्तोर से जो थैनौ को कॉछ्ट वा कि आ आपको भी बहुत भगधनियुआत और मैं आप आई है तो में आप से इस इसरी पिछले पांच सालों में लाक्राइं रमें यूद्य जी नի करोड रुपए हिंदुस्तान के सबसे अमीर लोगों के बैंक अकाउंट में डाला है आपको याद होगा कि नोट बंदी की और आपके घर में से आपके घर में से आपका पैसा निकाला और नीरव मोधी मेहोल चौक्सी जैसे लोगों को दिया आप सिर इला रही हैं सही बोल र हाजार करोड रुपए पंद्रा लोगों को नरेंद्र मोधी जी ने दिये जोट अब देखिये पांच महीने पहले मैनthen पांग्रेस के एकॉनोमस को भुलाया और उनसे मैंने और नरेंद्र मोधी जी ने 15 लाक रुपय हर बैंक अकाउंट में ढलने का वाइदा किया था और हिंदुस्तान के गडीब लोगों ने सपना देखा कि शायद हमारे बैंक अकाउंट में पैसा भी आ सकता है और उसके बाद में धोका देने के लिए नरेंदर मोदी जी ने हिंदुस्तान के गरीब लोगों के बैंक अकाउंट खुलवाए मगर उसमें नरेंद्र मोदी जी ने एक रुपिया नहीं डला उल्टा आपका पैसा उससे भी काटा तो पांच महीने पहले मैंने कॉंग्रेस के नश्ट नहीं करना चाहता हूं तो आप पता लगाईए स्टडी कराईए दुनिया के सबसे बहतर एकॉनमिस से पूछिए अगर मैं चाहूं हिंदुस्तान के हर गरीब व्यक्ति के बैंक अकाउंट में पैसा डालना चाहूं तो मैं कितना डाल सकता हूं मैं जानता हूं पंद्रा लाग नहीं डाला जा सकता है आप मुझे बताओ कितना डाला सकता है एक शर्थ है अर्द्ववस्ता का नुकसान नहीं होना चाहिए कुछ दिन पहले मेरे पास वापस आते हैं कागस पे उन्होंने एक नंबर लिख दिया शितामरम जी ने कागस प कितने लोगों को 72,000 कितने समय में पांच साल में दस साल में पंद्रा साल में सितामरम जी कहते हैं राहूल जी हमने पूरी स्टडी करा ली है दुनिया के सबसे बहतर एकॉनमेंस से पूछा है 72,000 रुपए एक साल के 25 करोड़ लोगों को अब देखिए माता जी आप देखिए नरेंद्र मोधी जी ने 15 लाग देने का वाइदा किया जूट हमने पता लगा लिया मैं आपको स्टेज से कहता हूँ 15 लाग नहीं दिया जा सकता कुछ भी हो जाए नहीं दिया सकता क्योंकि अगर 15 लाग दिया गया हिंदुस्तान की अर्ध विवस्ता नश्ट हो जाएगी और गरीबों को ही नुक्सान हो मगर 72,000 रुपै साल के 3,60,000 रुपै पांच साल के कॉंग्रेस पार्टी पांच करोड लोगों के बैंक अकाउंट में डालने जा रही है अब बात करता हूँ महिलाओं की जो मैं आपको पहले बोलना चाह रहा था अब यहां बहुत सारे पुर्श आये हैं मैं शुरुआत में आपसे माफी मांग रहा हूँ बात में गुस्सा मत होना पांच करोड परिवारों के बैंक अकाउंट में पैसा जाएगा मगर महिलाओं के बैंक अकाउंट में पैसा जाएगा भाईों बाद में मुझसे मत कहना ये क्या कर दिया मैं इनके बैंक अकाउंट में पाँच करोड महिलाओं के बैंक अकाउंट में पाँच साल के तीन लाग साथ हजार रुपए डालने जा रहा हूँ इसके दो कारण है एक मैं हिंदुस्तान के गरीब लोगों को बताना चाहता हूँ माताओं बेनों को बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे दो हिंदुस्तान नहीं बनेंगे एक हिंदुस्तान होगा अगर नरेंडर, मोधी, नीरव, मोधी, महूल, चोकसी, अनेलमानी के बैंक अकाउंट में अब भाई और बहनों इससे बहुत जबरदस फायदा होने वाला है सिरफ उन पांच करोर परिवारों को नहीं मगर पूरे हिंदुस्तान को मैं थोड़ा सा आपको समझाना चाहता हूँ जैसे ही नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी की जैसे ही उन्होंने आपके घर में से पैसा निकाला युवाओं के जेब से पैसा निकाला छोटे दुकानदारों के घरों से पैसा निकाला वैसे ही हिंदुस्तान की जनता ने माल खरीदना बंद किया उसके उपर नरेंद्र मोदी ने गबर सिंग टैक्स लागू किया जो पहले आपके जेब में था बचा था नोट बंदी से वो भी निकाल लिया हिंदुस्तान के लोग माल खरीदना बंद किये पहले आप पैंट शर्ट, टूथपेस्ट, आलूगे चिप्स जो भी खरीदे थे आपने बंद किया जैसे ही आपने माल खरीदना बंद किया वैसे हिंदुस्तान की फैक्टरिय ने माल बनाना बंद किया दुकानों ने माल बेचना बंद किया जैसे ही हिंदुस्तान की फैक्टरिया बंद हुई आपको ही जटका लगा आपके ही बेटों को आपके ही बेटियों को फैक्टरियों के मालिक ने फैक्टरियों से कहा कि तुम यहां से परे हो जाओ तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है रो बेरोजगारी हिंदुस्तान में, अब जैसे ही हम नयाई योजना देंगे, जैसे ही नयाई योजना चालू होगी, जैसे ही पैसा आपके बैंक अकाउंट में आएगा, उसी दिन आप लोग एक बार फिल मार खरीदना शुरू करोगे, कोई शर्ट करीदेगा, ये जो हमारी ब बी, जैसे ही आप खरीदना शुरू करोगे, वैसे ही दुकानदारों की दुकान चालू हो जाएगी, जैसे ही दुकान चालू हो जाएगी, वैसे ही फैक्ट्रिया माल बनाना शुरू करेंगे, जैसे ही माल बनाना शुरू करेंगे, वैसे ही आपके बच्चों को उन्ही फै एक्टियों में रोजगार मिलना शुरू हो जाएगा यह देखें कॉंग्रेस पार्टी का कमाल न्याई योजना सिरफ गरीबों की मदद नहीं करेगी न्याई योजना हिंदुस्तान की अर्द्विवस्ता को जंप स्टार्ट करेगी जैसे ट्रैक्टर में ट्रक में डीजल ड न्याई योजना के एकदम बाद चावी घुमेगी और जटके से हिंदुस्तान की अर्द्विवस्ता चालू हो जाएगी आप सब को फाइदा मिलेगा करोणों युवाओं को रोजगार मिलेगा मगर आप वहाने ही रुकना चाहते हैं बाईयों और बेनों आपने नीरव मो मेहूल अनिल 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 अमबानी इनके नाम आपने सुने हैं लाकों करोड रुपे इनका कर्दा माद किया अनिल अमबानी को राफाइल गोटाले में 30,000 करोड रुपे चोकिदार जी ने दिये 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी और 22 लाक सरकारी नौक्लियां खाली बाईयों और बैनों जैसे ही सरकार आएगी मैं इसके एच से कहता हूँ 2 करोड युवाओं को रोजगार मैं आपको यहां से वाइदा नहीं करूँगा मैंने निया योजना की बात बोली और लाकों युवाओं को रोजगार उससे मिलेगा मगर मैं यहां से आपको गैरंटी करता हूँ 22 लाक सरकारी नौक्रियां एक साल के अंदर कॉंग्रेस पार्टी आपको दे देगे मैं दो करोड नहीं बोलूँगा 22 लाक सचा ही बोलूँगा दस लाक पंचायतों में युवाओं को रोजगार दिया जा सकता है दस लाक युवाओं को हिंदुस्तान की पंचायतों में कॉंग्रेस पार्टी रोजगार दी यह काम करा जा सकता है हमने आपसे कहा था दस दिन के अंदर कर्जा माफ होगा और गेलोर जी ने, कमलनाद जी ने बगेल जी ने दो दिन के अंदर कर्जा माफ कर दिया, कारवाई शुरू कर दी एतियासिक काम किया नरेंद्रमोदी जहां भी जाते हैं जूट बोलते हैं किसानों को सही दाम दूँगा दो करोड युवाओं को रोजगार दूँगा 15 लाग रुपए डालूँगा मैं आपसे यहां जूट बोलने नहीं आया हूं मैं आपको सीधा बता रहा हूं 15 लाग ने दिया जा सकता 3,60,000 रुपए बैंक अकाउंट में जाएंगे गैरिंटी म लाग युवाओं को रोजगार दिया जाएगा एक साल में 10 लाग यूवाओं को पँचायत में दिया जाएगा यह आप से बोल दूँगा कि राजिस्तान की सरकार इंदूस्तान की सरकार ुपार लाकों क्रोब रुपए आपके सिक्षा में आपके स्वास्त में, हस्पताल बनाने में, प्राइवेट स्वारी पॉबलिक सरकारी हस्पताल बनाने में, सरकारी कॉलेजेज, सरकारी युनिवर्सिटी बनाने में आपका पैसा जाएगा और आप अपने बच्चों को कम से कम पैसे में, कॉलिज में, युनिवर्सिटी में, सौफ्ट्वेर एंजिनियर, लॉयर, डॉक्टर बना पाऊगी स्वास का अधिकार के हम बात कर रहे हैं मुफ्त में, मुफ्त में आपको दवाई में दी जाएगी मुफ्त में, हस्पतालों में आपका इलाज होगा डिस्ट्रिक्स में, ब्लॉक में हस्पताल बनाए जाएगी नवदे विद्याले खोले जाएगी क्योंकि यह आपका पैसा है भाई और बेनों यह अनिलम्मानी का नहीं है, मैहुल्चोक्षी का नहीं है और युवाउं की मदद करने के लिए युवाउं की मदद करने के लिए हमने साप बोला है आज राजिस्तान का युवा अगर बिजनेस चालू करना चाहता है तो उसे अलग-अलग सरकारी डिपार्टमेंट से पर्मिशन लेनी पड़ती है एक department से permission लो दूसरी से permission लो तीसरी चोती पाँच मी से permission लो पता लगता है permission ही लेते गए business नहीं चालू हुआ हमने कानून बदल दिया है जैसे हमारी सरकार आएगी युवाओं को किसी भी सरकारी department से business खोलने के लिए कोई permission लेने की ज़रूरत नहीं 3 साल के लिए कोई permission लेनी की दरातने आप आपना बिजनस चालू करो 3 साल बाद जब आप के लिए 30-40 लोग काम करेंगे आपके साथ 30-40 लोग काम करेंगे आपका बिजनस त्यार हो जागा तब आप सरकारी डिपार्टमंट के पास जाईए क्या हिए भी यह हमारा बिजनस है अब हमें पर्मिशन दीजिये तीन साल बाद आप पर्मिशन लेना किसानों से मैं आखरी सवाल पूछना चाहता हूँ हमने एतिहासिक निर्नने लिया बाई और बेनों अने लंबानी जेल में अंदर या बाहर बाहर विजय मालिया अंदर या बाहर मेहुल चौक से अंदर या बाहर इन लोगों ने लाखों करोर रुपे करजा लिया है अने लंबानी का 45,000 करोर रुपे करजा वापिस नहीं दिया मेहुल चौक सी का 35,000 करोर रुपे करजा सरकारी बैंक से पैसा लिया है वापिस नहीं दिया ये सब लोग बाहर हैं अब भाईयों और बहनों अगर राजिस्त किसान 20,000 रुपे करजा लेता है वापिस नहीं देता है तो बाहर होता है या अंदर जेल में होता है या बाहर होता है जेल में होता है तो किसानों हमने आपके लिए एक नया कानून 2019 के चुनाओं के एकदम बाद राजिस्तान का हिंदुस्तान का कोई भी किसान कर्जा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं डाला जा सकेगा मोधी जी पहले आप अनिलम्मानी को मैउल चोक्सी नीरफ मोधी को अंदर कीजिए फिर किसानों की बात कीजिए अगर वो बाहर होंगे तो किसान भी बाहर होंगे हम नया कानून बनाएंगे हिंदुस्तान का एक भी किसान कर्जा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं जाएगा यहाँ पे दोलपुर से करॉली के रेलवे लाइन थी कॉंग्रेस पार्टी उसको ब्रोड गेज करना चाहती थी नरेंद्र मोदी जी चौकिदार ने आपसे भी चोरी की ब्रोड गेज नहीं करने दिया यहाँ पे अभी मुझे बताये गया है कि चंबल के पानी को यहाँ लाने का एक प्लैन बनाये जा रहा है गेलोड जी उस प्लैन को स्टडी करेंगे और अगर चंबल का पानी यहाँ लाया जा सकेगा तो कॉंग्रेस की सरकार उस पानी को यहाँ आपके लिए लाएगी आप सब को मैं फिर से धन्यवाद करना चाहता हूँ आप दूर दूर से आई इतनी गर्मी में आए